प्यारे बच्चों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Tiwari Agriculture Academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और आज आप देख रहे हैं हमारे साथ बायोलॉजी बहुविकल्पी प्रश्न सीरीज का ये नवा लेक्चर, और इसमें टॉपिक जो है आज का आपका पादप रोग। पादप रोग से जुड़े हुए बच्चों हम लोग 22 क्वेश्चन देखेंगे टोटल। और आपका कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे, वो पूछ रहे थे कि क्या अगर हम लोगों ने ये आपकी सीरीज जो बायोलॉजी की चल रही है 25 लेक्चर आप टोटल करवाएंगे, तो 25 लेक्चर अगर हम कर लेते हैं तो क्या कंप्लीट इसी से हो जाएगा? तो मैं ये कह सकता हूँ आपसे कि अगर आप इन 25 लेक्चर को देख लेंगे, 25 वीडियोस जो हम बनाएंगे आपके साथ, इन्हें कम्प्लीटली देखेंगे तो आपका जो बायोलॉजी सेक्शन से एक क्वेश्चन बनेगा UPCATET agriculture वालों के लिए भी और बाकी भी, तो वो जो क्वेश्चन बनेंगे वो इनमें से ही बनेंगे। और कुछ इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि आ, सर अगर क्या इंग्लिश मीडियम में भी क्वेश्चंस को प्रोवाइड कराया जा सकता है? तो मैं उन्हें बता दूं कि जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज लाई जाएगी धीरे से बाद में। इसके अलावा अगर आप regular topic wise regular topic wise अगर आप चाह रहे हो कि आप ज्वाइन कर लो मुझे, तो आप हमारी ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। ऊपर आपको जो नंबर दिया गया है इसी से आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हो, और इसी से अगर आप टॉपिक वाइज इंग्लिश में बायोलॉजी के क्वेश्चंस चाहते हो तो आप वो सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हो। उसका बहुत ही कम फीस रखा गया है। ऐप में आपको टॉपिक वाइज बायोलॉजी मिलेगी, एक एक टॉपिक पे कम से कम ढाई ढाई सौ क्वेश्चन इंग्लिश में करवाए गए हैं। जो पीसीबी ग्रुप के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो, ठीक है। तो आप यहाँ पर बानवे पैंतीस बारह साठ चौंसठ नंबर पर आप व्हाट्सएप करके सारी की सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, कैसे जुड़ना है, क्या कैसे। और मैं ये कहूँगा आप लोगों से कि बहुत ही आ, कम टाइम में बहुत ज़्यादा लोगों ने टेस्ट सीरीज को ज्वाइन किया है। आप सभी लोग आ, इसमें ज़रूर सम्मिलित हों। और बहुत ही कम टाइम में ही बहुत से लोगों ने सब्सक्राइब भी आ, किया हुआ, सब्सक्राइब किया हुआ है हमारा चैनल, और सब्सक्राइबर्स बहुत तेज़ी से गेन हुए हैं इधर पिछले काफ़ी टाइम से। तो आप ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए हमारे साथ और इसे अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए, पढ़ते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक पादप रोग।
तो दोस्तों आइए आज करते हैं पादप रोग, है ना। पादप रोग टॉपिक मैंने डाला है जैसा कि थंबनेल में। तो PLANT DISEASES, इसमें सभी प्रकार के जो भी पौधों में रोग होते हैं वो सारा इसमें कवर हो जाएगा आपका। इस वीडियो के अलावा बाकी फिर आपको करने की ज़रूरत नहीं है किसी भी बायोलॉजी के टॉपिक में। पादप रोग जितने भी पौधों के हैं वो सब इसमें आ जाएंगे आज। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, पादप रोग का सबसे उत्तरदायी कारक कौन है? पादप रोग का सबसे उत्तरदायी कारक जो है वो आपका फफूंदी, ठीक है। पादप रोग का सबसे उत्तरदायी कारक कौन सा है? फफूंदी। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या है। दूसरा क्वेश्चन है आपका, पौधों को रोग प्रतिरोधी बनाया जाता है। पौधों को रोग प्रतिरोधी बनाया जाता है कैसे? जंगली जंगली किस्म से प्रजनन करा के, ठीक है। पौधों को रोग रोग प्रतिरोधी जंगली किस्म के पौधों से प्रजनन करा के बनाया जाता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर थ्री, हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? तो जो हरित बाली रोग है ये आपका बाजरा से संबंधित है, ठीक है, हरित बाली रोग बाजरा से संबंधित है। फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर, टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? टिक्का रोग मूंगफली से संबंधित है। टिक्का रोग मूंगफली से संबंधित है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, धान का प्रसिद्ध रोग खैरा रोग किसके कारण होता है? धान का प्रसिद्ध रोग खैरा रोग जस्ता की कमी के कारण होता है। जस्ता की कमी के कारण होता है। दोस्तों वीडियोस में आपको देखने के बाद एक बार में जैसे नहीं याद हो रहा है तो आप उसे एक बार पूरा बहुत ही अच्छे से देखिए, दो बार पूरा अच्छे से खुद देखिए जो मैं आंसर मार्क करता हूँ, उसके बाद दो बार देखने के बाद जब आप तीसरी बार देखा करिए तो तीसरी बार जब आपको आप क्वेश्चंस को मेरे मार्क करने से पहले जब मैं क्वेश्चन पढ़ता हूँ तभी आप वीडियो को पॉज करके आप खुद आंसर देने की कोशिश करेंगे। आप खुद देखेंगे कि आप कम से कम 95% आंसर खुद करेंगे, ठीक है। तो इसे दो बार ज़रूर देखें और हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक बार में ही याद हो जाए और पूरा ध्यान वीडियो पर आप 10-15 मिनट का होता है वीडियो हमारा ज़्यादातर, इसीलिए मैं ज़्यादा लंबी वीडियोज़ नहीं बनाता हूँ। 18 मिनट में लगभग आप मान लीजिए आपको 50 क्वेश्चन लगभग अराउंड पूरे कवर हो जाते हैं, तो बहुत ही अच्छे से इन्हें किया करिए, ठीक है, तभी आपको उसका बेनिफिट मिलेगा, वरना आपका देखने का कोई मतलब नहीं है। आप लोग यूट्यूब पर इतनी, इतनी वीडियोस देख डालते हैं एक एक घंटे की, उसमें आपको आप देखेंगे एक डेढ़ घंटा, लेकिन आपको क्वेश्चंस कितने मिलेंगे, सिर्फ 25, है ना। लेकिन मैं आपको इतने कम टाइम में इतनी वीडियोस दे रहा हूँ तो आप उसे कम से कम जब दो बार देखेंगे तो आपको उसका बेनिफिट खुद मिलेगा। आगे देखिए question number six, question number six है आपका, चाय में लाल रस्ट रोग किसके कारण होता है? चाय में लाल रस्ट रोग होता है आपका हरे शैवाल के कारण, ठीक है, चाय में लाल रस्ट रोग हरे शैवाल के कारण होता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, नींबू का कैंकर रोग किससे होता है? नींबू का, का कैंकर रोग जीवाणु से होता है, ठीक है, नींबू का कैंकर रोग जीवाणु से होता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या है, क्वेश्चन नंबर एट है आपका, फसलों पर आक्रमण करने की कीट की प्रायः कौन सी अवस्था अधिक हानिकारक, अधिक हानि पहुंचाती है? फसलों पर आक्रमण करने की कीट की प्रायः कौन सी अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है? तो जो केटरपिलर अवस्था है वो अधिक हानि पहुंचाती है, ठीक है, केटरपिलर अवस्था अधिक हानि पहुंचाती है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, मिली बग किस फसल से संबंधित है? मिली बग किस फसल से संबंधित है? तो सरसों से, ठीक है, मिली बग सरसों से संबंधित है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, पौधों का आर्द्र पतन रोग किसके कारण होता है?
पौधे का आर्द्र पतन रोग किसके कारण होता है? तो इसका आंसर है आपका पीथियम डिबे डिबेरिएनम। ठीक है, पौधे का आर्द्र पतन रोग पीथियम डिबेरिएनम के कारण होता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका, अग्नि निर्जा रोग किससे संबंधित है? अग्नि निर्जा रोग सेब से संबंधित है। ठीक है, अग्नि निर्जा रोग सेब से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, गन्ने का लाल सड़ांध किसके कारण बनती है? गल्ले की गन, गन्ने की लाल सड़ांध किसके कारण बनती है? तो इसका आंसर है आपका कॉलेट्रोटाइकम फैलेकेटम। ठीक है, कॉलेट्रोटाइकम और फैलेकेटम के कारण बनती है। ऑप्शन ए आपका आंसर होगा, गन्ने की लाल सड़ांध कॉलेट्रोटाइकम और फैलेकेटम के कारण बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, question number thirteen. Question number thirteen है आपका, मूंगफली में होने वाले टिक्का रोग के लिए उत्तरदायी कवक है। मूंगफली में होने वाले टिक्का रोग के लिए उत्तरदायी कवक कौन सा है? तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन ए सर्कोस्पोरा परसोनेटा। ठीक है, मूंगफली में होने वाले टिक्का रोग किसके कारण होता है? मूंगफली में टिक्का रोग किसके कारण होता है? सर्कोस्पोरा, सर्कोस्पोरा परसोनेटा। ठीक है, मूंगफली का टिक्का रोग सर्कोस्पोरा परसोनेटा। आगे देखिए question number fourteen. Question number fourteen है आपका, निम्नलिखित में से किस कवक के कारण, निम्नलिखित में से किस कवक के कारण बाजरे में ग्रीन ईयर रोग होता है? बाजरे में ग्रीन ईयर रोग किसके कारण होता है? बाजरे का ग्रीन ईयर रोग स्केलेरोस्पोरा ग्रेमिकोला के कारण होता है। स्केलेरोस्पोरा ग्रेमिकोला के कारण होता है। ठीक है, बाजरे का ग्रीन ईयर रोग स्केलेरोस्पोरा ग्रेमिकोला के कारण होता है। ठीक है, चार पांच बार आप खुद बोलेंगे या इसे कहीं नोट करके दो तीन बार रिवाइज करेंगे, आपको खुद याद हो जाएंगी सारी चीजें। एक बार में आपको कोई चीज़ नहीं याद होगी। आपने ए बी सी डी याद करी थी वो भी आपको एक बार में नहीं याद हुई थी पूरी, है ना। आगे देखिए question number fifteen. Question number fifteen क्या है आपका, आलू में होने वाले उत्तरभावी अंगमारी रोग के लिए उत्तरदायी कवक है। आलू में होने वाले उत्तरभावी अंगमारी रोग के लिए उत्तरदायी कवक कौन सा होता है? तो इसके लिए उत्तरदायी कवक है आपका फाइटोफ्थेरा इन्फेस्टेटस। ठीक है, फाइटोफ्थेरा इन्फेस्टेंस। ठीक है, आलू में होने वाले उत्तरभावी अंगमारी रोग, आलू का अंगमारी रोग किसके कारण होता है? फाइटोफ्थेरा इन्फेस्टेंस। ठीक, आगे देखिए question number sixteen. Question number sixteen है आपका, सिट्रस कैंकर है। सिट्रस कैंकर क्या है? नींबू का एक रोग है। ठीक है, सिट्रस कैंकर एक नींबू का रोग है।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 17 है आपका, निम्नलिखित में से कौन कवक जनित पादप रोग नहीं है? कौन सा कवक जनित पादप रोग नहीं है? तो जो तंबाकू का मोजेक रोग होता है वो कवक जनित पादप रोग नहीं है। ठीक है, ऑप्शन डी आपका हो जाएगा होगा यहाँ पर आंसर। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18 क्या है आपका, रिंग रोग के नाम से जाना जाता है। रिंग रोग के नाम से जाना जाता है किसे? सैथिल रोग। ठीक है, सैथिल रोग को रिंग रोग के नाम से जानते हैं। ठीक, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 है आपका, आलू में ब्लैक हार्ट का कारक कौन है? आलू में ब्लैक हार्ट का कारक ऑक्सीजन की कमी। ठीक है, ऑक्सीजन की कमी के कारण उसमें ब्लैक हार्ट होता है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 20 क्या है, क्वेश्चन नंबर 20, कौन एक सही सुमेलित नहीं है? कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें क्या देखिए ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन देखेंगे धान हरित बाल, धान हरित बाल, तो धान में हरित बाल नामक बीमारी नहीं होती है। पहला ही ऑप्शन है जो कि आपका सही सुमेलित नहीं है। और आपको बीमारियां आप याद कर रहे हैं, इस वीडियो को देखने का पर्पज़ आपका क्या है कि कौन से पौधे में कौन सी बीमारी होती है। ठीक है, तो आप इसमें वो देख लीजिए सारे कि किसमें कौन सी बीमारी नहीं होती है, आपका देखने का पर्पज़ वीडियो को यही है। तो आप जैसे कि यहाँ पर दिया है ट्वेंटी क्वेश्चन में क्या है कि निम्नलिखित में कौन एक सुमेलित नहीं है, तो ये तो आपने यहाँ पर देख लिया कि हाँ धान हरित बाल से संबंधित नहीं है, लेकिन कौन किससे संबंधित है अब इसे याद याद करिए यहाँ पर। तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है बाजरा अरगट, बाजरा अरगट, ये सही सुमेलित है यहाँ पर। ठीक है, तो आप इसे याद रखिए कि हाँ बा, अरगट बाजरे में किस तरह की बीमारी बीमारी होती है, अरगट। ठीक है, बाजरे में अरगट नाम की बीमारी होती है, ये आप याद रखिए। और मैं बाजरे की एक बीमारी और होती है जिसे कहते हैं ग्रीन ईयर। ठीक है, बाजरे में एक बीमारी और होती है जिसे कहते हैं ग्रीन ईयर, आप उसे भी याद रखिए। आगे देखिए क्वेश्चन ऑप्शन नंबर सी क्या है, मटर, मटर में पाउडरी मिल्ड्यू नाम की बीमारी होती है, ये याद रखिए। मटर में पाउडरी मिल्ड्यू नाम की बीमारी होती है, इसे याद रखिए। ऑप्शन डी है आपका चना, चना में उकठा यानी कि विल्ट, उकठा विल्ट नाम की बीमारी होती है, इसे भी आप याद रखिए। यूपी पीसीएस का क्वेश्चन है ये आया हुआ, दोबारा आएगा, इस बात में कोई शक नहीं होना चाहिए आपको कि क्वेश्चंस रिपीट होते हैं एग्जाम्स में और आएंगे भी, क्योंकि क्वेश्चंस लिमिटेड हैं, बीमारियां लिमिटेड हैं, चीज़ें रिपीट होती हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 है आपका, करनाल बंट एक बीमारी है। करनाल बंट किस की बीमारी है? गेहूं की। ठीक है, करनाल बंट गेहूं की बीमारी है। लास्ट क्वेश्चन देखिए आज का क्या है, क्वेश्चन नंबर 22, गेहूं से संबंधित रस्ट रोग पर कार्रवाई करने वाले वैज्ञानिक हैं। गेहूं से संबंधित रस्ट रोग पर कार्रवाई करने वाले वैज्ञानिक हैं कौन? केसी मेहता। ठीक है, केसी मेहता।
रस्ट रोग पर कार्रवाई का, पर कार्य करने वाले वैज्ञानिक कौन से हैं? केसी मेहता। तो दोस्तों ये था आपका आज का लेक्चर, पादप रोग यहाँ से कंप्लीट हो गया है और इसके बाद का लेक्चर हमारा होगा पादप ऊतक, प्लांट टिश्यू। इसमें क्वेश्चंस होंगे कि शाखाओं में पत्तियां झड़ जाती हैं किसके कारण, ये सारी टाइप के क्वेश्चंस होंगे जो कि इंपॉर्टेंट है आपके सभी एग्जाम्स के लिए, ठीक है। तो आप वीडियोस को देखते रहिए, तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिए और कैसा लग रहा है आपको इन वीडियोस में, क्वेश्चंस आपको समझ में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा और मैं सभी कमेंट्स पढ़ता हूं और उनका रिप्लाई भी मैं करूंगा। आप वीडियोस को लाइक भी ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.